हेला अब्रीवन वेल्कम टू आर यूटूब चैनल वीक्यों लान पेपर तो देखिए आज की इस वीडियो में मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट पे हम डिसकस करने वाले हैं बीए बीस्ट वाले जितने भी छातर छातर हैं आपको पता हो कि 2023 का जो परिक्षा टाइम टेव हैं और यह ट्रिक आप बीए वाले भी यूज कर सकते हैं हाला कि मैंने बीए वालों के लिए पहले वीडियो अफ्लोड कर दिया था कुछ करीब तीन से चार यह फिर एक आज सुबह कॉमेंट आया था पता नहीं कौन शी है नाम याद नहीं है उसका आया था और हो सकता है यहाँ पर लगा दूगा नाम देख लेना जिससे पत्र हो जाएगा कि जो आप कॉमेंट करते हैं उसके पर में वीडियो बनाता हूं क्योंकि आज जो टॉपिक है वह है कि 2023 इस परिक्षा में आप कैसे पेपर करेंगे और कैसे लिखेंगे और कैसे पड़ें जिसे आपकी क चीव बताने वाला हूं सबसे पहले मैं पॉइंट बताता हूं यहाँ पर देखो कि लिए आपको आ रही होगी और के लेटी आने भी चाहिए यहां पर देखो में होता है जो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है कि आपका आज वीडियो में सूट कर रहा हूं पांस तारि देदो में सभी उसे इंपोर्टेंट मेरिसे बात करिए बातल पित्र लेतर टीन होते पर पृसिकस और इसके बाद मैрь को टालाए क्यमिस्ट्री के लिए जूलो जी तो इन सभी के most important question मैंने upload कर दिये हैं अब सभी कुछ important points बताते हैं जो वीडियो में हारकिसी मोगता है अब यहां पर अगर आपने अभी तग वीडियो देखा है तो कुछ most important points यह है कि अगर आपको 2023 में बनानी है percentage तो आपका देखो मैंने बता ना आज 5 तारिक है चे तारिक समझे लो तो आपका बचा है 10 से 12 दिन क्योंकि किसी का 18 से पेपर है किसी का 21 से है किसी का 20 से है 21 से first year बालों का है 18 का third year से थर्डियर बालों का है 20 का second year बालों का है राजिस्तान प्रदिश के अंदर जेतनी भी उन्वरसिटी है सभी का टाम टेविल जहां तक आ चुका है और बात करें जाए बिरजी उन्वरसिटी की तो उसकी तो पोस्वन हो चुके 24 तारीक से परिक्षा है होने वाली है तो सभ आपको यहां पर most important points आता है पढ़ना किस तरीके से है मैंने बता दिया important question मैंने अपलोड कर दिया है अगर आपको इन सभी पेपर के important question चाहिए तो आपको हमारा application डाउलोड करना पड़ेगा उस application मेंने सभी subject के important question डाल दिये है physics chemistry और mathematics को छोड़ के क्योंकि mathematics वालों का मैं personally अगर कोई WhatsApp में message कर देना मैंने सभी को number दे रहा है WhatsApp नमबर है contact कर लें मैं यह चाहता हूं कोई भी BSM फिल्ड हो क्योंकि एक साल जो होता है ना एक साल उसकी जो value है वो मेरे को पता है कि कैसी होती है एक साल की value लिगन आप एक मेने में पढ़कर पा दिये application के अंदर है अगर किसी की कुछ condition है family condition है कोई required है course जो नहीं कर पा रहा है course की price आप को बता होगे दो से लिन न्यान में चल रहा है अगर किसी की कोई problem है तो मेरे को वार्ट सब्सक्राना help जरू करूंगा सब की help करता हूं मैं चाहता हूं कोई BSC में feel ना हो मैं यह तो सुनी ना कि BSC में यह तो आ रहा है किसी लिए नहीं भया सब को pass होना चाहिए मैं में मेहनत कर रहा हूं तो आप भी मेहनत करो बस अब देखो पढ़ाना किस तरीके से है यहां पे बात करीजा है physics के अंदर पांच unit होती है इसके अंदर physics वालो के चाहिट से पर चार unit होती है और chemistry ना है नहीं पदा नहीं है तो उसमें से आप देख लाना, बोटनी के अंदर होती है, 4 और चुलजी के अंदर होती है, 3 यूनिट, अब देखो, आपके पास टाइम तो बचा नहीं है, 10 से 12 दिन है, पढ़ना किस तरीके से है, पढ़ना आपको इन में से इस तरीके से, 5 यूनिट केमेस्ट्री में, 3 फिर 3, 4, 5, कोई सी पढ़ लो, 2, 3, 4 पढ़ लो, कोई सी भी पढ़ लो, आपको जो सी दिल अगए वो पढ़ लो, नेक्स्ट देखो, बोटनी की बात करी जाए, 4 है, 2 यूनिट पढ़ लो, खाली 2 यूनिट पढ़ लेनी है बोटनी के अंदर, कोई सी भी क्लास में हो, 1st year हो, चाहे 2nd year हो, कोई सी भी आपकी क्लास हो, उसके बाद जोलो जी के अंदर 3 है, इसके अंदर आपको 2 पढ़नी है, एक यूनिट से काम चल जाए, लेकिन 2 यूनिट पढ़नी पढ़ेंगी, क्योंकि वाइचांस, जोलो जी बोटनी के अंदर ऐसा होता है, कुशन चेंज ह है, तो भी 3 पढ़नी है, मैं इसके अंदर पता नहीं, पेपर तो 3-3 होते हैं, यह तो मेरे को पता है, तो यह है most important points, आप देखो, थोड़ा सा most important points बताता हूं, कि paper में लिखना कैसे है, most important question है, तो पढ़नी है, मैंने बता दिया उस तरीके से, most important question भी थोड़ा सा बता दू आपको, आप देखो, पेपर लिखने का तरीका, अब देखो, यहाँ पर, first number पर, English heading आपको हर question के अंदर लिखनी है, किस तरीके से लिखनी है, क्या करनी है, बताता हूं, जैसे कि आपका question आया, example समझ लो, botnik आया, फिर जोलोजी के, फिर chemistry का आया, जैसे कि B, S, E, P, R, sorry, जबाई, तो आपको, यहाँ पर, जो question आया है, उसको, ऐसे कैसे लिखना है, question को, ऐसे कैसे लिखना है, मतलब कि topic उसमें से, ऐसे कैसे जमाना है, double line खीचनी है, B, S, E, में अगर आपको pass होने के लिए, impressive जमाना है, teacher के सामने है, तो यह strategy जरूर लगाने हो, कि मेरे तीन साल सब तीस प्लस ही आते थे, chemistry में क्योंकि chemistry भीक थी, तो उसका reason अगया, यह तरीके से मतलब कि first में सबसे पहले heading आपको English में जमानी है, heading जमानी है, heading का आपको कहां से, याद नहीं करना वाई, paper में जो आया है, उसको यह heading में जमा दो, English में, और Hindi में, यहाँ पर यह लिख आपको यह पर दो से ती लाइन वा आंसर लिखे दो, यह first line में आपको strategy अपनानी है, और देखो सबसे पहले, आपको यहाँ पर तीर यूनिट पढ़ने के लिए मैं बताया था, second point आपका आता है, तीर यूनिट पढ़ा, उन में से, सबसे पहले, जिस unit का आपको question अच्छ मिलेंगे, starting में आपको सबसे easy question, easy question attempt करना है, और उसके वही जो method है, heading बाला, वो तो बिल्कुल रखना ही, रखना है, और हो सके तो, जहाँ question में आप answer दे रहे हो, उसमें जहाँ भी, जो सब्द के वारे में keyword आ रहा है, जैसे कि BSEPR सिद्दान था, BSEPR सिद्दान था, हर question म दो तिन जहें तो आएगा, तो उस जहें पर BSEPR सिद्दान था रहा, तो BSEPR theory इंगलिस में जरूर लिखनी है, जैसे कि मैंने लिखा BSEPR theory, तो यहाँ पर question लगा, BSEPR सिद्दान था, फिर आगे इसको कर देना है, जिससे थोड़ा impression जमें के line में अक्षर बढ़ेंगे, तो अच्छा आपको percentage बनाने में मदद मिलेगी, third है आपका question आपने तीन कर लिए, suppose करो, क्योंकि दो unit से आपने अच्छे कर लिए, third point है, अगर आपको question आ नहीं रहा, तो आपने क्या करना है, कि जो भी आप question को देख रहे हो, उस question को जमाओ, उस question को जमाने के बाद, ऐसा तो होगा नहीं, कि आपने पड़ा है unit, उससे ही संबने खोड़ बहुत question आता है, और थोड़ो बहुत याद रहता है, आपको यह रहता है, तो उसमें जैसा भी आपको टूटा-खूटा आए, उसको लिखना है last में, लेकिन हो सके, तो थोड़ा उसके अंदर, जैसे की chemistry की बा लास्ट में, जो question है, उसके अंदर diagram भी दिया है, diagram हो या नहों बना देना, मतलब उससे related थोड़ा सा बना देना, अब यह नहीं कि नहीं है, कोई ऐसा question आगया, जाता भी बाटनी के अंदर हार question में, हार question में थोड़ा वो तो होता है, तो आपको focus के लिए वो करना है, और main नंबर लेना है, तो तुका तो लगाना पड़ेगा, तुका लगाने के यह तिक अच्छी है, कि उस सब्द से question इतना बड़ा है, यहां से यहां तक का, यहां से यहां तक का है, इसके अंदर करीब 8 से 10 सब्द है, तो उसमें से कुछ सब्द ऐसे होते हैं, एक यह दो, जोन किने के बार हम लिखे देना है, आगया यहां पर राइवोसम, राइवोसम के, सेल्स आगया, सेल्स के बारे में, जो भी question आए, उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी लिखे देना है, question को जाल देना है, यह trick अपनानी है, important question application पर पूरे है, और तरीके पढ़ने के मैंने भाई बोल देना, आपकी मर्जी है, मैं यह चाहता हूँ, कोई BSC में फेलना हो, तो पढ़ो भाई अच्छे से, और अपडेट आपको लाते रहेंगे, और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, BSC में अगर पास होना है, और तो भाई रखना ही पड़ेगा, तो कोई आप वीडियो एंड करते हैं, फिर मिलते किसी नेस्ट वीडियो में,